Hello students, good morning. कैसे हैं आप लोग? <clears throat> आज जो हम वीडियो बना रहे हैं वो इस टॉपिक पर बना रहे हैं कि कौन सा पार्ट US CMA के अंदर स्टूडेंट्स को पहले देना चाहिए, विच पार्ट। जैसे आपको पता है कि Part 1 है और Part 2 है, इसको लेके काफ़ी स्टूडेंट्स के माइंड में कंफ्यूजन रहता है, <clears throat> ठीक है ना। और काफ़ी बार स्टूडेंट क्वेश्चन पूछते हैं कि कौन सा पार्ट पहले दें सर, ठीक है। तो देखो, नेचुरल आंसर तो ये है इसका कि आपको Part 1 ही पहले देना चाहिए, ठीक है, क्योंकि CMA ने या आईएमए ने Part 1 पहले रखा, टॉपिक्स पहले रखे Part 1 के अंदर, वो भी कुछ सोच के रखे हैं, ठीक है ना, ऐसे तो रखे नहीं है। तो अगर अपन Part 2 पहले देते हैं तो हम आईएमए का भी सीक्वेंस एक तरीके से ब्रेक कर रहे हैं जो आईएमए ने दिया है। मैं एक एग्जांपल देता हूँ आपको। हम क्लास 6 पढ़ते हैं, सेवन्थ पढ़ते हैं, एट्थ पढ़ते हैं, नाइन्थ पढ़ते हैं, टेंथ पढ़ते हैं, धीरे धीरे डिफ़िकल्टी लेवल बढ़ता है, तो हमारे दिमाग में बोझ नहीं पड़ता उसका, ना, मतलब बर्डन नहीं आता कभी भी। फर्स्ट क्लास में या हम जब, जब छोटे होते हैं, बिल्कुल छोटे, अगर आपको याद हो तो प्ले ग्रुप, खैर अपन लोगों ने नहीं किया अपने टाइम पे, प्ले ग्रुप नहीं था, तो हम लोग प्ले ग्रुप या नर्सरी वगैरह के अंदर स्टैंडिंग लाइन, स्लीपिंग लाइन बनाना सीखते हैं और धीरे धीरे आगे तक पहुंचते हैं, ठीक है। तो क्या सिक्स क्लास का बच्चा डायरेक्ट टेंथ क्लास की पढ़ाई करेगा क्या? नहीं करेगा ना। करेगा तो फिर दिक्कतें आएंगी, क्योंकि बीच का बेसिक्स गायब हो जाएगा। हिस्ट्री में क्या है, ज्योग्राफी में क्या है, इकोनॉमिक्स में क्या है, ये धीरे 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 सब जगह पे आता है। उसी तरीके से सेम CMA का Part 1 और Part 2 है। समझो देखो आप इस बात को, क्या कि Part 1 में क्या है, सेक्शन ए में रिपोर्टिंग पार्ट है, अकाउंट्स है, ठीक है ना। तो पार्ट, Part 1 में सेक्शन बी में क्या है, फॉरकास्टिंग हो गया थोड़ा सा, ठीक है, मेन बजटिंग भी हो गया, मतलब कॉस्टिंग वाला पार्ट स्टार्ट हो जाता है। इसी तरीके से सी डी, मतलब बी सी डी, ये तीनों पार्ट अपन कह सकते हैं, ये तीनों पार्ट मेनली फोकस कर किस पे करते हैं, कॉस्टिंग पे। सेक्शन बी में थोड़ा सा स्ट्रेटजी वाला पार्ट भी है, वो थ्योरेटिकल पार्ट है प्योरली, ठीक है। ई पार्ट के अंदर हम कॉर्पोरेट गवर्नेंस, ऑडिट वगैरह ये सब हमने थोड़ा सा देख लिया, और एफ में टेक्नोलॉजी आ गया, ठीक है। अब आप सोचो किसी स्टूडेंट जो है, कोई स्टूडेंट रिपोर्टिंग जब पढ़ता है तो बिल्कुल बेसिक से अकाउंट्स चालू करता है, मींस बैलेंस शीट बनाना सीखते हैं, पी एंड एल बनाना सीखते हैं, सोकी बनाना सीखते हैं, statement of change in equity. कई लोगों को तो पता ही नहीं होता statement of change in equity क्या होता है, ठीक है, क्योंकि अपन लोगों ने हो सकता है कि बहुत पहले ग्रेजुएशन करी हो, उस टाइम पे तो ग्रेजुएशन में बनता ही नहीं था सोकी, इवन आज भी नहीं बनाते ग्रेजुएशन में तो सोकी, statement of change in equity. तो इसका क्या कॉन्सेप्ट है, अगर यही सब चीज़ें नहीं पता रहेगी, असेट्स क्या होती है, लाइबिलिटी क्या होती है, और मतलब इतना तेज़ी से चेंज हो रहा है ना ये सब चीज़ें। <clears throat> रेगुलर बेसिस पे जो है अगर आप देखोगे तो रेगुलर बेसिस पे नए नए फ्रेमवर्क्स आ रहे हैं, ठीक है। तो अकाउंट्स तेज़ी से चेंज हो रही है, तो वो ऑलरेडी सेक्शन ए में इनकॉर्पोरेटेड होती है, मतलब बेसिक से अकाउंट्स इनकॉर्पोरेटेड होती है। आप समझते हैं रियल में इक्विटी मीनिंग क्या होता है, ठीक है, कि इक्विटी मतलब रेजिडुअल इंटरेस्ट होता है, एक्सपेंसेस, इनकम्स, सारे एक एक टर्म्स अपन अकाउंट्स के सीखते हैं बिल्कुल फ्रेश। ऐसे ही कॉस्टिंग के अंदर अपन स्टार्टिंग सीखते हैं, ओवरहेड क्या होता है, ओवरहेड का एब्जॉर्प्शन क्या होता है, ठीक है, फिक्स कॉस्ट क्या होती है, वेरिएबल क्या होता है, सेमी वेरिएबल क्या होता है, उसको कैसे सेग्रीगेट करते हैं, वो सब चीज़ें हम बिल्कुल बेसिक से सीखते हैं। Product cost, period cost, what is period cost, है ना, पीरियड कॉस्ट क्या होता है, बहुत लोगों को कन्फ्यूजन रहता है, बट सेक्शन मतलब Part 1 में आ ही जाता है ये सब चीज़ें। अब आप Part 2 चलो, Part 2 में सेक्शन ए किसका है बताओ, रेशोज़ का। आपको पता है रेशोज़ कब निकालते हैं? रेशोज़ निकालते हैं हम, इंटरप्रिटेशन होता है रेशो अकाउंट्स का। अकाउंट्स का इंटरप्रिटेशन कब करोगे? जब अकाउंट्स बनाए हुए होंगे। तो अकाउंट्स कब कहाँ पे बनाए हैं आपने? सेक्शन ए में, मीन्स इसी सेक्शन ए से ही तो ये निकल रहा है बिल्कुल सेम टू सेम। अगर आप कोई स्टूडेंट डायरेक्टली ये रेशोज वाला पार्ट पढ़ने की कोशिश करेगा, ठीक है, और उसको पढ़ाई छोड़े हुए बीच में गैप हो गया है, मतलब चार पाँच छः साल सात साल का, और नहीं भी हुआ तो भी यूएस के हिसाब से तो अकाउंटिंग अपन जानते नहीं है बहुत ज़्यादा, कई टर्म्स क्लियर नहीं होंगे, तो फिर दिक्कतें आएगी ना। ये बाउंड है कि दिक्कतें आएगी, हो सकता है दिक्कतें आ जाए। तो मतलब मुझे थोड़ा सा यहाँ पे कई बार ऐसा लगता है कि स्टूडेंट है ना, कई दो तीन कुछ स्टूडेंट होते हैं, दो तीन परसेंट स्टूडेंट, वो सोचते हैं Part 2 पहले दें। नहीं, Part 2 पहले देना सही नहीं है, बेटर क्या है Part 1 पहले दो। अब Part 2 देने के पीछे उनका क्या लॉजिक रहता है सर, रिजल्ट ज़्यादा रहता है, ठीक है। अब रिजल्ट मैं आपको बताता हूँ कैसे रहता है। जैसे मान लो Part 2 का रिजल्ट बोले 40 से 45 गया, एग्जाम्पल लेते हैं, ठीक है ना, और Part 1 का लेते हैं 35 से 40, तो डिफरेंस कितना परसेंटेज का आया, 5% का। मीन्स Part 2 का रिजल्ट 5% ज़्यादा आता है। तो केवल क्या अपन उसी के लिए अपना बेसिक जो है कॉन्सेप्ट जो है वो पूरा हिला देंगे अपना अच्छी तरीके से। और मान लो अगर फिर Part 2 में दिक्कतें आई फिर क्या करेंगे अपन, चलो छोड़ो ये सेक्शन ही छोड़ो, सेक्शन बी में तो पूरा का पूरा फाइनेंशियल मैनेजमेंट वाला पार्ट है। सी में जो है वापस से कॉस्टिंग लौट के आती है, ठीक है ना, रेलेवेंट कॉस्टिंग।
अब कॉस्टिंग के बहुत सारे concept, overhead, semi variable cost वगैरह, वो सारे किधर से लिंक करते हैं, इन टॉपिकों से लिंक करते हैं, बी सी डी इस सेक्शंस के। नहीं पढ़ा हुआ होता तो दिक्कतें आती है फिर, बेसिक्स अगर नहीं होता तो। व्हाट इज़ एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग, ठीक है, एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग का क्या इशू है, पूरा का पूरा मार्जिनल कॉस्टिंग का क्या इशू है, वो सब इधर आ जा, आ जाता है ऑलरेडी, बट नहीं होता तो फिर दिक्कतें आती है, ठीक है ना। मतलब क्या है कि हमेशा, क्योंकि देखो आईएमए ने भी सीक्वेंस कुछ सोच के बनाया है, तो हमें उसको पूरी रिस्पेक्ट देके पहले Part 1 देना चाहिए फिर Part 2 देना चाहिए, बेटर ये है, ठीक है। ऐसा नहीं कि पहले Part 2 फिर Part 1। और अगर आप इंटीग्रेटेड तैयारी कर रहे हो आप तो, तो इससे बढ़िया कुछ है ही नहीं। मीन्स क्या कि अगर आप दोनों पार्ट की एक साथ तैयारी करते हो तो भी ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, है ना, उसमें भी कोई इशू नहीं है। लेकिन इशू कहाँ पे है कि सबसे ज़्यादा बड़ा इशू मेन कहाँ पे है, जहाँ पे Part 2 पहले स्टार्ट होके फिर Part 1 चालू होता है। तो मैंने बताया ना कि जैसे अगर आप कोई स्टूडेंट 6 से उसको 10th में जंप करा दिया जाए और फिर वो बोले कि सर 10th की पढ़ाई हार्ड है, तो 10th की पढ़ाई तो हार्ड लगनी ही है, वो तो ऑब्वियस है वहाँ पे, ठीक है ना। तो पहले तो हमेशा ये ध्यान रखो कि ज़्यादा बढ़िया है कि आईएमए ने जो सीक्वेंस दिया है अपन उसको फॉलो करें, और 5% रिजल्ट से कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। एक बार बताओ, अपन क्या CMA बन सकते हैं Part 1 क्लियर करे बिना? नहीं बन सकते ना भाई। Part 2 अगर किसी ने क्लियर कर भी लिया तो फिर तो Part 1 पढ़ना ही पड़ेगा, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि अपन CMA बन जाएंगे बिना Part 1 क्लियर करे, तो बेटर है कि अपन सीक्वेंस से चलें। और 5% रिजल्ट से कोई बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं आ रहा, ठीक है। मेहनत करोगे तो आप आराम से 35-40 के अंदर भी फॉल करोगे, ठीक है, आराम से इसमें फॉल कर सकते हो, कोई दिक्कत बहुत ज़्यादा नहीं है। पता है आपको पहले क्या होता था, जो, अ, काफ़ी पहले, जैसे अगर आप थोड़ा पहले के टाइम की हो, जैसे अब मैंने 10th दिया था 2005 में, है ना, तो मैं हूँ राजस्थान बोर्ड से, है ना, राजस्थान बोर्ड जयपुर से, तो राजस्थान बोर्ड का रिजल्ट उस टाइम पे 40-45% रहता था 10th का, ठीक है ना। सोचो आप, तो 40-45% रिजल्ट काफ़ी है, सफिशिएंट है। अगर 35-40 भी आ रहा है तो कोई बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं है 35-40 में और 40-45 के अंदर, ठीक है ना। तो दोनों रिजल्ट सफिशिएंट है। तो ऐसा मत सोचें कि 5% रिजल्ट ज़्यादा है तो पहले अपन इस वजह से Part 2 चालू कर रहे हैं, ठीक है। सेकंड जो मेन बात है एक और, कि आप चीज़ों को कॉन्सेप्ट से पढ़ें, है ना, किसी भी चीज़ का कॉन्सेप्ट जानने की कोशिश करें। जैसे मैं एक एग्जांपल देता हूँ, कॉन्सेप्ट से पढ़ने से क्या होता है। अब जैसे मान लो आप करते हैं ना बैलेंस शीट के अंदर लाइबिलिटी जब बनाते हैं तो 3 पोर्शन करते हैं उसके, equity, non current liability, current liability, ठीक है। तो करंट लाइबिलिटी अगर अपन दिखाएंगे तो उससे क्या इफेक्ट आ रहा है, किसी भी अगर लाइबिलिटी को मान लो अपन ने नॉन करंट से उठा के करंट में डाल दिया कि या फिर करंट से उठा के नॉन करंट में डाल दिया, तो इससे क्या गलत हो जाएगा।
सोचने वाली बात है, बताओ क्या आंसर हो सकता है। आप सोचो एक बार, अपने मन में सोचो कि करंट लाइबिलिटी दिखाने से, नॉन करंट लाइबिलिटी दिखाने से अगर हमने एक्सचेंज कर दिया तो क्या इफेक्ट आएगा। देखो पहला सिंपल इफेक्ट तो यह है कि कंपनी का डेप्ट इक्विटी रेशो चेंज हो जाएगा, ठीक है। क्यों? क्योंकि नॉन करंट लाइबिलिटी मतलब डेप्ट, तो डेप्ट इक्विटी रेशो चेंज हो जाएगा, एग्री, ठीक है ना। सेकंड थिंग क्या, सेकंड इशू क्या आएगा? अब मान लो हमने किसी भी लाइबिलिटी को अगर करंट लाइबिलिटी दिखाते हैं तो मतलब हमें विद इन ऑपरेटिंग साइकिल पीरियड या विद इन वन ईयर हमें पे करना होता है। अगर ऑपरेटिंग साइकिल का कॉन्सेप्ट अगर आपको ध्यान हो तो, वरना वन ईयर मान लो सीधा सीधा, तो विद इन वन ईयर हमें पे करना होता है करंट लाइबिलिटीज़ को। तो विद इन वन ईयर पे करना होता है तो उसके लिए हमें क्या चाहिए होंगे, फंड्स रिक्वायर्ड होंगे, ठीक है। तो फंड्स अगर नहीं होंगे, अगर कंपनी को सपोज करो वन थाउजेंड करोड़ की करंट लाइबिलिटी पे करनी है और in the near future within one year, और कंपनी के पास वो फंड्स नहीं है, ठीक है, मतलब एक साल के अंदर अंदर कंपनी को जब करंट लाइबिलिटी पे करनी है तो कंपनी के पास फंड्स का अरेंजमेंट भी नहीं हो रहा, दिख भी नहीं रहा ऐसा, तो क्या होगा उस केस में, कंपनी का गोइंग कंसर्न इफेक्ट करेगा और फिर अकाउंट्स जो होंगे वो ऐसे बनाए जाएंगे कि नो गोइंग कंसर्न है, मतलब गोइंग कंसर्न एप्लीकेबल नहीं है कंपनी पे, क्योंकि कंपनी लाइबिलिटी पे करने के लिए कंपनी के पास फंड ही नहीं है, ठीक है ना। और कंपनी कहीं से वो जुगाड़ भी नहीं सकती, लोन भी नहीं ले सकती, मान लो कोई प्रॉफिट भी नहीं आ रहा कि प्रॉफिट आ जाए, कैश फ्लो आ जाए, कुछ भी नहीं हो रहा, ठीक है, तो कंपनी का गोइंग कंसर्न इफेक्ट करेगा। कंपनी का गोइंग कंसर्न इफेक्ट करेगा तो हम अकाउंट्स विदाउट गोइंग कंसर्न बनाएंगे, तो हमें अकाउंट्स कैसे बनाने पड़ेंगे, असेट्स और लाइबिलिटीज़ को, जैसे गोइंग कंसर्न अगर हिट करता है, मतलब गोइंग कंसर्न अगर सही नहीं बैठता, going concern does not hold true, तो हम अकाउंट्स कैसे बनाते हैं, सारे अकाउंट्स मतलब जो बैलेंस शीट होती है वो रियलाइजेबल वैल्यू पे बनती है फिर, ठीक है ना। उसका जो बेसिस ऑफ प्रिपरेशन होता है फिर वो कैसा होता है, रियलाइजेबल वैल्यू पे होता है, मतलब असेट्स को हम जितना उसकी रियलाइज होती है वैल्यू उस पर पे कर, उस पर दिखाएंगे, जितनी भी असेट्स होगी, चाहे करंट असेट्स चाहे नॉन करंट असेट्स। जैसे स्टॉक है, स्टॉक को आप नॉर्मली किस पे दिखाते हो, कॉस्ट और NRV whichever is lower, but अगर गोइंग कंसर्न इफेक्ट कर गया तो हमें स्टॉक को कंपलसरी है कि किस पे दिखाना पड़ेगा, एनआरवी पे ही दिखाना पड़ेगा, इसके ऊपर इंटरनेशनल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड भी है, ठीक है, और यूएस गैप भी कहते हैं। तो एनआरवी पे ही दिखाना पड़ेगा उस केस में। ऐसे ही लाइबिलिटीज, लाइबिलिटीज को भी हमें किस पे दिखाना पड़ेगा फिर, जितनी उसकी आज की पेबल वैल्यू है। तो समझ रहे हो, मतलब कॉन्सेप्ट कितना छोटा सा था कि यार करंट को नॉन करंट में दिखा दिया, करंट नॉन करंट को करंट में दिखा दिया। अब कई लोगों को लगेगा यार क्या फ़र्क पड़ रहा है, बट फ़र्क क्या पड़ा, डेप्ट इक्विटी रेशो चेंज हो गया, ठीक है, तो रेशोज में डिफरेंस आ जाएगा। सेकेंड थिंग कहाँ पे डिफरेंस आ जाएगा कि करंट लाइबिलिटी जो है वो विद इन वन ईयर पे करनी पड़ती है, तो उसके लिए हमें फंड्स अरेंज करना पड़ेगा। अगर कंपनी के पास फंड्स का कोई जुगाड़ नहीं हो रहा तो मतलब कंपनी फिर उस केस में कैसे वो पे करेगी लाइबिलिटी। तो कंपनी फिर इस केस में बोलते हैं कि going concern does not hold true, और गोइंग कंसर्न जैसे ही डज नॉट होल्ड ट्रू तो फिर हम अकाउंट्स को, अकाउंट्स को मतलब करंट वैल्यू पे लेके आते हैं। बैलेंस शीट के अंदर फिर हम रियलाइजेबल वैल्यू ढूंढते हैं असेट्स की। अब असेट्स की जैसे, जैसे फिक्स असेट है, सपोज करो प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट जिसे बोलते हैं आज अपन, ठीक है, तो बैलेंस शीट में वो हमने अभी तक जो पहले बैलेंस शीट में दिखा रखा था वो सपोज करो फाइव लाख दिखा रखा था, एक एग्जांपल लेते हैं, बट आज उसकी जो रियलाइजेबल वैल्यू बची है वो थ्री लाख बची है, ठीक है ना। तो हम बैलेंस शीट में उसको कितने में दिखाएंगे, अब थ्री लाख में दिखाएंगे, भले ही बुक वैल्यू कितनी हो, फाइव लाख हो, और हम टू लाख का डेप्रिसिएशन चार्ज करेंगे अकाउंट्स के अंदर। तो इस तरीके से अकाउंटिंग हो जाएगी अगर going concern does not hold true है। तो देख रहे हो एक छोटे से कॉन्सेप्ट से कितने सारे कॉन्सेप्ट निकल गए। तो हमेशा कोशिश करनी चाहिए कि इस तरीके से कॉन्सेप्ट पकड़ो। तो मैंने ज़्यादा लंबा वीडियो नहीं बनाता, बट इतना सा बताने के लिए बनाया था, और कोशिश करूँगा मैं आपसे कुछ ना कुछ ऐसे दो तीन दिन के अंदर बातें करता रहूँ, या डेली हो सकता है डेली सुबह सुबह का टाइम थोड़ा सा निकाल के, तो उससे अपन लोग रेगुलर इंटरेक्शन करेंगे तो आपको जो है खुद को भी मोटिवेशन मिलेगा और मेरे को भी अच्छा लगेगा कि मैं आपसे बात कर रहा हूँ रेगुलर बेसिस पे। ठीक है, चलिए, थैंक यू।